बेलकम टू इलाइश्टेडी प्लेटफरम इस वीडियो में डिस्क्सन करेंगे पटबारी प्रिक्सा जो 17 नमंबर 2019 को हुई उसकी एक्सपेक्टेट का टॉफ लिस्ट क्या जा सकती है क्योंकि विभाग के दौरा ओफिसली अंसर की जारी कर दी है साथ में आपको यह भी पताएंगे एट प्रजेंट यदि हम बात करें तत्यों के हधार पे प्रिक्सा रद होने की संभाबना कितनी है यदि ऐसा भी नहीं हो पाता है तो आगे कौन-कौन सी प्रिक्सा आने वाली है जिनके उपर आप अपना दिहान केंदरित करें यदि आप माचल प्रदे सरकार में नौकरी प्राप्त करना चाहते हो यह सारी जानकारी आपको इस वीडियो में उपलवत करवाए जाएगी यदि आपको किसी पी तरह की अधियन समगरी चाहिए तो आप हमारी वैपसाइट Ilustradico.net के उपर विजिट कर सकते हो देखिए हमारी टीम का परिसनल एनलीजी निकाला गया है हो सकता है इससे थोड़ी सी ऊपर निचे कट आफ लिस्ट हो सकती है लेकिन इधि आप इस जोन में है तो हमारी टीम का यह माणना है कि आप सेफ जोन में है जर्नल केटेगिरी के बात करें 85 to 90 क्यूंकि पोस्टे बहुत ही कम है दिह हम देखे जिस तरह से केंडिडेट्स ने अपिरेंस दी है और जिस तरह से स्ट्रेंस त्यारी भी की थी कुछ बच्चों ने बहुत तन्मन से त्यारी की थी हमारी टीम के साथ बहुत से बच्चे से जुड़े हुए थे जोने रात दिन एक कर दिया था सब सारी चीजियों भूल गया थे सिर्फ कंसंट्रेट करते थे अपनी पढ़ाई के उपर तो हमने ऐसे बच्चों के कॉंटेक्ट में हम लोग थे जो की बहुत ही डेडिकेटी त्यारी करते थे और एक ग्रूप ऐसा भी था जो की विभिन तरह की भ्रहमित सुचनाओं के पीछे भागता था हमारे गूरूप में इस तरह के लोगों को हमने आवाइड किया था यह जो कटाफ लिस्ट बनाई गई है ऐसे लोगों से हमने संपरक सादा है जिन्होंने बहुत ही सीरियस त्यारी की थी और जिन्होंने परसासनिक सेवाओं का प्रीलिंबरी प्रानबिक प्रिक्सा को भी क किया हुआ है, कुछ ऐसे भी इसमें नाम है, तो मैं आपको बता दूँ, जर्नल कैटेगरी में हमारी टीम में एनलिस निकालती है, कि 85-90 के 20 में कट आफ जा सकती है, हो सकता है थोड़ी सी कम या थोड़ी सी जादा भी हो सकती है, एकॉनमिक बिकर सेक्षन के बात करें, तो हम 70-50 से एस्षी सेफ जोन बानी जा सकती है, ST कैटेगरी के बात करें, 70-45 सेफ जोन मानी जा सकती है, यदि आप SC और SG के साथ में IRDP या एकॉनमिक बिकर सक्षन से है, तो 60-70 के भीच में सेफ गेम मानी जा सकती है, यह हमारी टीम का मानना है, क्रीपे आप भी कमेंट सेक्षन में अपने विचार हमारे साथ सांजा करे ताकि हम इसका और भी overview कर सकें अब आगे आपको बता देते हैं कि आपकी कमिया कहां रही होगी देखिए जैसे मैंने आपको बार-बार बोलता था यह आपने मेरे वीडियो ध्यान से सुने होंगे कि आप और बार पड़े बार बार पड़े उससे आपको पता चलना था किस चीज को आपने पहले mathematics को करना है इंग्रीज को करना है हिंदी को करना है कहां पर किस चीज को कितना बेटेस देना है यह सारा conclusion आपका old question paper से बनना था इसके लाबा में आपको एक और बात दाता था कि आप विभीन तरह के old question paper भी पड़ें क्यों पड़ें लाकि आपको examiner के at present status का पता चल सके क्योंकि पड़वारी की प्रिक्सा में कुछ ऐसे बिदार्थियों ने बड़ से आपके माद्यम से या facebook के असबता है कि किसी एक प्रिक्सा से बहुत से प्रसंद बहाँ पर रपीट हुए है ठीक है तो देखें स्टेंड्स रपीट हुए दिया आपने भी पड़ ली होते तो साहथ आप भी पड़वारी होते तो मैं आपको बोलता हूँ कोई प्रिक्सा दिया आपके सामने आज सकल यूट्यूब के आपको घर बैठे निसुलक में मिल जाते एक अबार सुनदी जी उनको बहुत से प्रसंद आपके दिमाग में बैठ जाएंगे और जिन प्रसंदों को हम old question paper में पढ़ते है तो स्टेंड्स हो कभी भी हमारे दि तीन लाग केंड़ेट्स को आपने बैठाया है कुछ तुल्टिया इसमें जरूर थी लेकिन मैं आपको एक बात बताओं जहां तक मुझे कुछी इंस्ट्रक्शन मिली थी ठीक है जितने मेरे पास अपनी अपनी कैपड़िटी थी उन इंस्ट्रक्शन को समझने में उसमें ये भी आ गया था यदि किसी भी किम्मत पे कोई भी कैंड़ेटी 승सा से नहीं छूटना चाहिए मतलब इसका यह था किन दो रोन नंबर इसमें आपकें किसी कंड़ेट्स करहीं किसी इंसरिमी में नहीं पहुच पाया लेकिन वह आपकें केंड़ेट्स के आपकेंकें ग क्लियर सब्दों में अंसर की इसकी जारी कर दी है यह आपको लगता है कि अंसर की में कोई तुरूटी है तो 20 नवंबर 2019 तक पांच बज़े तक आप उसका अबजेक्शन एमिल के माद्यम से भेज सकते हैं अंसर की के निचे बी बताया गया है तो मुझे यहां पर लगनी रह सकता कि किस तरफे परिक्सा जाएगी क्या इबिडेंस इसमें रहते हैं क्या नहीं रहते हैं लेकिन यह जो हमने आपको स्कोर बताया आपका स्कोर वो तो आप सेफ जोन में आप निश्चित रहें ठीक है और देखिए अब यह सारा भूल जाए जो भी होना है उसका decision करना छोड़ दें यदि आप पढ़ाई सच्चे मन से कर रहे हैं अगला जो सबसे बड़ आपके सामने आने बाला है एक्जाम होगा पंचायत secretary की post यह बहुत बलक में आने वाली है ठीक है और इसके लिए qualification जहां तक हमारा मानने प्लस टू क्या सपासी रहने वाली है तो आप अपने आपको त्यार कर लें पंचायत secretary के लिए और जियो आईटी में भी बहुत ज़्यादा post यह आने वाली है ठीक है जो qualification का issue है आप उसके ओपर थोड़ा सा दी जो चाते कि इसमें higher qualifications बालों को बाहर कर दिया गया थी थोड़ा सा ओभी struggle करें तो आई थिंक कि अच्छा एक्जाम होने वाल और बहुत से लोगों को रोजगार जियो आईटी में मुझे दिख रहा है TGT की और PGT की recruitment भी चली हुई है ठीक है PGT के कुछ ही subject की अभी interviews की कुछ की आने वाली है और सरकार ने cabinet में निरने लिया है कि class 3rd और 4th एक students ने मुझे पुछा था कि class 3rd और 4th में कौन सी category आती है मैं आपको बता दूँ यह जियो आईटी पंचाज सेक्रेटरी ठीक है तो class 4 में आती है ठीक है यहां पर दिया हम बात करें दो कि assistant professor एक class 1 post होती है ठीक है इसके लिए बाहर के राज़े वाले भी अपलाई कर सकते है आप उनको नहीं रोक सकते लेकिन class 3rd और 4 के लिए government ने एक decision लिया है कि दिया आपने आठ्वी से लिके बाहरमी तक आपको इम नमंबर के last में सेट का result भी आने वाला है पकी खबर आपको बता दें ठीक है हमारी judgment बहुत सार्फ हो चुकी इस तरह के matters में क्योंकि पिछले 8-10 बरसों का अनुभब sat net etc से भी हम लोग जुडे हुए है प्रसाशनिक सेवां से भी जुडे हुए है ठीक है तो उसके बाद लग रहा है मुझे कि नमंबर लास्ट या दिसंबर में assistant professor की कुछ पोस्ट आपको advertisement के माद्दियम से HVPACC मला के द्वारा big up ती जारी हो सकती है electricity department की 200 स्ताबन पोस्ट है separate video बनाया गया उसको आप लोग देख लेए इसमें GIT की 573 पोस्टे दरसाई गई है और इसके अलाब अभी various department में बहुत ज़्यादा recruitment तो मैं नहीं बोलूँगा recruitment हो रही है ठीक है यदि आप बस इन भ्रहमित सुचनाओं से बचे अपने आपको positive रखें पढ़ाई की तरफ अपना ध्यान रखें मैं आपको ऐसा नहीं कह रहा हूं कि आप किसी और तरफ ना जाएं ठीक है यदि आपको ल आप से तो अगले test के लिए आप उनको दूर करें भी इन तरह के departments में कुछ ना कुछ पोस्टे निकल ही रही है ठीक है और आपको तो यह की पोस्ट चाहिए आपको ज्यादा पोस्ट लूग क्या आप सकता नहीं है तो आपकी एक पोस्ट भोगी उसके लिए भी आपना दा देन समगरी नहीं है तो हमारी टीम काफी अनुभवी टीम है हमारी टीम के दवारा जनुबरी से से शेप्टेमबर दोजार उनीस तक के क्रंट फिर्स आप लोगों के लिए उपलवद करवाए गया है इसमें डे टू डे क्रंट फिर्स है हिमाचल प्रदिस राष्टे तता झाल